Hello friends, welcome to LK Academy. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स दिसंबर फर्स्ट वीक के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। एक्चुअली ये इनिशिएटिव बहुत पहले लॉन्च किया गया था 2022 की शुरुआत के अंदर, लेकिन अभी उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। और ये इनिशिएटिव का नाम क्या है? डीजी यात्रा। तो डीजी यात्रा ये तीन एयरपोर्ट्स के अंदर इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। कौन? मिनिस्टर ऑफ सिविल एविएशन। कौन है? ज्योतिंद्र सिंधिया, राइट। तो इस न्यूज़ के बारे में हम डिटेल में चर्चा करते हैं कि अभी रिसेंटली डीजी यात्रा एक इनिशिएटिव जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के द्वारा 2022 के शुरुआत में लॉन्च किया गया था, उसको तीन एयरपोर्ट्स के अंदर लॉन्च किया गया है। कौन से तीन एयरपोर्ट्स? न्यू दिल्ली, वाराणसी और बेंगलुरु के अंदर, राइट। अब ये डीजी यात्रा इनिशिएटिव क्या है उसके बारे में देखते हैं। अगर मैं डीजी यात्रा प्रोजेक्ट के बारे में बात करूं तो Digi Yatra project is conceived by Digi Yatra foundation. इस प्रोजेक्ट को बनाया है किसने है? डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा। और ये संस्था कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में काम करती है? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर में, right. Digi Yatra platform is built on four key pillars. ये चार की पिलर्स के ऊपर ये प्लेटफॉर्म को बनाया गया है डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा। Connected passengers, connected airports, connected flights and connected systems. ये चार पिलर के ऊपर डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा डीजी यात्रा प्रोजेक्ट को बनाया गया है, राइट। इस प्रोजेक्ट का मेन एम क्या है? तो project envisions any traveller passing through the multiple airport checking points using the paperless and contactless processing. ये प्रोजेक्ट का मेन एम क्या है कि आप जब भी कोई एयरपोर्ट के अंदर आप चेक इन करते हो और चेक इन से लेके चेकआउट तक का जो प्रोसेस है वो बहुत ही बर्डनसम लगता है, राइट ना। बहुत ही वेरिफिकेशन से आपको पास होना पड़ता है। तो यहाँ पे एनी पैसेंजर, जो भी पैसेंजर ये पूरी प्रोसेस को कर रहा है उसको कॉन्टैक्टलेस और पेपरलेस मैनर में पूरी प्रोसेस हो जाए, इसके लिए एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। और इस इनिशिएटिव का नाम क्या है? डीजी यात्रा। और ये इनिशिएटिव किसके द्वारा बनाया गया है? डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा, बराबर ना। तो ये कॉन्टैक्टलेस और पेपरलेस ये पूरा प्रोसेस कैसे होगा? तो यहाँ पे जो पैसेंजर्स है उसकी उनकी आइडेंटिटी को फेशियल फीचर्स के साथ एस्टेब्लिश किया जाएगा और उनकी आइडेंटिटी को लिंक किया जाएगा बोर्डिंग कार्ड के साथ, जो बोर्डिंग पास होता है उसके साथ। अभी कैसे किया जाएगा उसके बारे में बात करते हैं। तो इस फैसिलिटी को आप कैसे अवेल कर पाओगे? तो इस फैसिलिटी को अवेल करने के लिए सबसे पहले आपको डीजी यात्रा एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके फिर आपको क्या करना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। और ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे? तो आधार बेस्ड वेरिफिकेशन से करना है, राइट। उसके अलावा फिर आपको अपना सेल्फ इमेज कैप्चर करना है, राइट।
इतनी प्रोसेस करने के बाद आप इस फैसिलिटी को अवेल कर पाओगे, राइट। तो डीजी यात्रा प्रोजेक्ट और कुछ भी नहीं, एक फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी है, राइट। जो आपके डेटा, जो, जो आपने ये फैसिलिटी को अवेल करने के टाइम जो ऐप के अंदर आपने अपने डेटा डाले उसको फिर वो वैलिडेट करता रहेगा हर एक चेकिंग पॉइंट के ऊपर, बराबर ना। तो एक फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी है डीजी यात्रा प्रोजेक्ट, और ये किसके द्वारा बनाया गया है? डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा बनाया गया है, बराबर ना। और यहाँ पे ये डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा एक चीज़ कही गई है कि there is no central storage of the personally identifiable information. ये P I I personally identifiable information के कोई भी जगह पे स्टोरेज नहीं होगा। तो मतलब स्टोरेज नहीं होगा मतलब डेटा चोरी होने की संभावना नहीं है, राइट। जैसा आपका डेटा प्रोसेस हो गया, आपके डेटा को डिलीट किया जाएगा, राइट। सिंपल, डेटा को स्टोर नहीं करेंगे ये डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा, बराबर ना, राइट। तो आपको पता चला होगा कि भाई डीजी यात्रा कैसे वर्क करेगा। अभी चार एयरपोर्ट्स के ऊपर, सॉरी तीन एयरपोर्ट्स के ऊपर इसको इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। टोटल सात एयरपोर्ट्स के ऊपर इसको इम्प्लीमेंट करना है। मैं उसके बारे में बात करता हूँ कि भाई कौन-कौन से सात एयरपोर्ट्स के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करना है, राइट। लेकिन I think आपको इस डीजी यात्रा प्रोजेक्ट के बारे में पता चल गया होगा, बराबर ना। ओके ओके, अगर मैं इस इनिशिएटिव के की पॉइंट्स के बारे में बात करूँ तो in the initial phase Digi Yatra will be introduce in the seven airports starting with the first three. अभी दिल्ली, बेंगलुरु और वाराणसी जो अभी लॉन्च किया गया है, ये तीन एयरपोर्ट से स्टार्ट किया है। लेकिन कितने एयरपोर्ट्स के अंदर ट्रायल किया जाएगा? सात एयरपोर्ट्स के अंदर। It will be followed by the four airports by the March 2023। मार्च 2023 तक बाकी के चार एयरपोर्ट्स के अंदर भी उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। कौन कौन सी जगह पे? हैदराबाद, कोलकाता, पुणे और Vijayawada, right. Currently the service is only available to the domestic flight passengers. Domestic flight passengers के लिए ही ये सर्विस अवेलेबल होगी, राइट। और with Digi Yatra India will join the ranks of the world class airports such as the Heathrow in the London UK and the Atlanta in the US, right. तो वर्ल्ड क्लास एयरपोर्ट्स की लिस्ट में इंडिया के एयरपोर्ट्स आ जाएंगे जैसे ये फैसिलिटी अवेल हो जाएगी, राइट। तो ये फैसिलिटी का मेन मुद्दा है फेशियल रिकग्निशन टेक्नोलॉजी, और जो चेक इन से लेके चेकआउट की जो प्रोसेस है वो पूरा पेपरलेस बनाने की बात चल रही है, बराबर, with the use of this technology. और ये टेक्नोलॉजी को बनाया है डीजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा, इसके लिए उसको नाम दिया है डीजी यात्रा, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक एक्सरसाइज हुई, एक्सरसाइज का नाम है अग्नि वॉरियर, और ये एक्सरसाइज आर्म फोर्सेस के बीच में हुई है। कौन कौन सी दो कंट्री के आर्म फोर्सेस के बीच में? इंडिया और सिंगापुर के बीच में। तो इस एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं। तो अभी रिसेंटली ट्वेल्थ एडिशन हुआ अग्नि वॉरियर का, एक bilateral exercise between the Singapore arm forces and Indian army, right. और ये कहाँ पे हुआ? महाराष्ट्र के अंदर देवलाली करके एक जगह है वहाँ पे।
राइट। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे पहले पैराग्राफ में दो क्वेश्चन है कि भाई एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर वो कौन सी दो कंट्री के बीच में होती है? इंडिया और सिंगापुर के बीच में होती है, राइट। वो आर्म फोर्सेस के बीच में, बराबर ना, आ, ये एक्सरसाइज होती है, राइट। और ये कहाँ पे हुई? महाराष्ट्र के देवलाली करके जगह है वहाँ पे, बराबर ना। ओके, इस एक्सरसाइज का एम क्या है? तो अगेन इस एक्सरसाइज का एम है mutual understanding of drills and procedures, उसके अलावा to improve the interoperability between the, uh, Singapore air force and Indian air force, बराबर ना। दोनों के एयरफोर्स के बीच में, अ, बराबर कोऑपरेशन बना रहे, अंडरस्टैंडिंग बना रहे, बराबर ना, इसके लिए एक्सरसाइज की जाती है। ट्वेल्थ एडिशन था, बराबर ना। ओके, अगर मैं इस एक्सरसाइज के पास्ट के बारे में बात करूँ तो ये एक्सरसाइज कब से चालू की गई है? 2004 के अंदर, राइट। तो exercise Agni Warrior is conducted as a part of the army bilateral agreement and the testament to the long standing defence relationship between the Singapore and India. India was among the first countries to set up the diplomatic relationships after the independence of the Singapore on the 24th August 1965. तो सिंगापुर का इंडिपेंडेंस कब हुआ? 1965 के अंदर। तो तब सिंगापुर के इंडिपेंडेंस के बाद उसके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप करने वाली इंडिया पहली कंट्री थी, बराबर ना। और ये एक्सरसाइज अग्नि वॉरियर कब से स्टार्ट हो रहा है? कब से स्टार्ट हुआ है? 2004 से, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ का अंदर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। देखो फ्रेंड्स, हमने लास्ट 2-3 वीडियोस के अंदर बहुत सारे एक्सरसाइज किए हैं, बिकॉज नवंबर, दिसंबर, जनवरी ऐ-, ऐसे महीने हैं जहाँ पे बहुत सारी एक्सरसाइज होती है और एक्सरसाइज आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, बराबर ना। ओके, ओके, अपनी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली आरबीआई ने अडॉप्ट किया है 4 tier regulatory framework for the urban cooperative banks. इसके बारे में बात करते हैं कि अभी रिसेंटली आरबीआई ने रिवाइज किया है framework of the categorisation of the urban cooperative banks for the regulatory purposes. RBI ने जो अभी तक जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को जो फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग कैटेगराइज किया जाता था उस फ्रेमवर्क के अंदर रिवाइजमेंट किया है ताकि उनको अच्छी तरीके से रेगुलेट किया जाए। तो इस फ्रेमवर्क के अंदर क्या अपडेशन किया गया है उसके बारे में देखते हैं। और ये जो अपडेशन किया गया है उसको इम्प्लीमेंट कब से करना है? With effect from the first December 2022 से इम्प्लीमेंट करना है, बराबर ना, राइट। तो उसके बारे में बात करते हैं। ओके, कि RBI has adopted the following 4 tier regulatory framework from the existing 2 tier framework. अभी एग्जिस्टिंग क्या फ्रेमवर्क चल रहा है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के अंदर? 2 टायर फ्रेमवर्क चल रहा है। अभी आरबीआई क्या बोल रहा है कि हम अभी उनको 4 टायर फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग क्लासीफाई करेंगे, बराबर ना। तो कौन से 4 टायर है उनके बारे में देखते हैं। तो टायर 1 में कौन सी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को देखा जाएगा कि all the unit urban cooperative banks and salary earners urban cooperative banks. अभी देखो कोऑपरेटिव बैंक्स का क्या फंडा है कि यहाँ पे नॉर्मली जो कोऑपरेटिव बैंक्स है ना, कि जो फॉर एग्जांपल एक ही समुदाय के जो लोग हैं जिनका कॉमन ऑब्जेक्टिव है, वो साथ में पैसा इन्वेस्ट करके वो एक बैंक बनाते हैं। देखो कोऑपरेटिव बैंक्स के अंदर क्या होता है कि फॉर एग्जांपल 10 लोग ऐसे हैं कि जिनका एक कॉमन गोल है, बराबर ना, तो वो लोग क्या करेंगे, अपने ही अपने अपने हिसाब से पैसा डिपॉजिट करके एक बैंक बनाते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, कोऑपरेटिव बैंक। अभी इसमें क्या होता है कि ऐसा नहीं है कि भाई फॉर एग्जांपल ये 10 परसेंट में से एक ने 10 रुपया जमा किया, एक ने 50 रुपया जमा किया, एक ने 40 रुपया जमा किया, बराबर ना, एक ने 30 रुपया जमा किया, राइट। लेकिन अगर किसी को पैसे की रिक्वायरमेंट है, फॉर एग्जांपल ये पर्सन को पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो ऐसा नहीं है कि उसको 40 रुपये ही लोन पे मिलेगा। यहाँ पे टोटल 10 लोगों ने मिला के फॉर एग्जांपल 1000, अ, पैसा जमा हुआ, 1000 रुपया जमा हुआ, तो सभी लोगों को कितना लोन मिल सकता है, तो 1000 डिवाइड बाई 10, तो कितना लोन मिल सकता है, 100 रुपया मिल सकता है। फिर चाहे उसने कितने भी पैसा जमा क्यों ना किया हो, वो कितना एलिजिबल है लोन लेने के लिए, 100 रुपया। मतलब हर एक छोटा बड़ा इन्वेस्टर वो उसका इक्वल प्रपोर्शन में उसका हक होता है, राइट। ये कोऑपरेटिव बैंक का मेन प्रिंसिपल है, बराबर ना। तो ये यूनिट कोऑपरेटिव बैंक क्या हुई, तो ऐसी कोऑपरेटिव बैंक कि जो एक सिंगल डिस्ट्रिक्ट के अंदर होती है, वो डिस्ट्रिक्ट के अलावा और कोई जगह पे आपको वो कोऑपरेटिव बैंक्स नहीं मिलेगी, तो उसको बोलते हैं यूनिट कोऑपरेटिव बैंक्स। उसके अलावा सैलरी अर्नर्स, तो मैंने जैसा बोला कि जो जिनका कॉमन गोल होता है वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स ओपन करते हैं नॉर्मली, मतलब कोऑपरेटिव बैंक्स ओपन करते हैं। तो सैलरी अर्न-, सैलरी अर्नर्स की अर्बन कोऑपरेटिव बैंक मतलब कि उस कोऑपरेटिव बैंक्स के अंदर मात्र सैलरी, सैलरी होल्डर्स ही अब, अ, पैसा डालते हैं, बराबर ना, पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, बिजनेसमैन पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो ऐसी, अ, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स की बात चल रही है, बराबर ना। तो ऐसी यूनिट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के जो मात्र एक डिस्ट्रिक्ट में हो, और ऐसी salary earners urban cooperative bank के जहाँ पे मात्र सैलरी होल्डर्स ही पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, बराबर ना, तो उनको कौन सी कैटेगरी में डाला गया है, टायर 1 कैटेगरी में डाला गया है। उसके अलावा all the other urban cooperative banks have the deposits up to rupees 100 crore. तो ये सैलरी अर्नर्स और यूनिट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के अलावा बाकी की जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं कि जहाँ पे डिपॉजिट 100 करोड़ तक की है, तो उनको भी टायर 1 के अंदर डाला गया है, राइट। टायर 2 के अंदर urban cooperative banks with the deposit more than 100 crore and up to rupees 1000 crore. तो टायर 2 के अंदर कौन से अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है कि जहाँ पे 100 करोड़ से ज़्यादा डिपॉजिट है और 1000 करोड़ से कम डिपॉजिट है। टायर 3 के अंदर जहाँ पे 1000 करोड़ से ज़्यादा डिपॉजिट है और 10,000 करोड़ से कम डिपॉजिट है। और टायर 4 के अंदर urban cooperative banks with the deposits more than 10,000 crore rupees, बराबर ना। अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, राइट। पहले अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को जस्ट दो, अ, वे में, दो टायर में क्लासीफाई किया जाता था। आपका होमवर्क रहेगा कि पहले कौन से दो टायर में क्लासीफाई किया जाता था, बराबर ना, और अभी कितने टायर में, 4 टायर में, ताकि उनका रेगुलेशन अच्छी तरीके से हो सके, बराबर ना। ओके, उसके अलावा यहाँ पे अ, अगर आपको फॉर एग्जांपल कोई अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स ओपन करनी है तो अभी तक क्या था कि कोई भी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक को ओपन करने के लिए मिनिमम कितना पैसा सभी लोगों को इकट्ठा करना पड़ेगा, दो करोड़ रुपया, बराबर ना। लेकिन अभी आरबीआई ने बोला है कि अगर अभी tier one urban cooperative banks है उसको ही ओपन करने के लिए दो करोड़ रुपया रहेगा, बाकी सभी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए कितना करोड़ चाहिए ओपन करने के लिए, पाँच करोड़ रुपया चाहिए, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टायर वन की जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स है उसको ओपन करना है अगर आपको, राइट, तो, अ, दो करोड़ रुपया चाहिए। लेकिन अगर आपको, अ, कोई भी और बाकी के अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स ओपन करनी है, बराबर ना, तो उसके लिए आपको मिनिमम कितना पैसा चाहिए, फाइव करोड़ रुपीज़, बराबर ना। Okay, urban cooperative banks which currently do not meet the minimum net worth requirement can achieve the minimum net worth of rupees two crore और rupees five crore in the phase, phase में। ओके, अभी फॉर एग्जांपल ये, अ, सेंटेंस क्या कहता है कि पहले क्या था कि भाई अगर आपको अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स एस्टेब्लिश करना है तो आपके पास कितने पैसे चाहिए मिनिमम, दो करोड़ रुपया, बराबर ना। और फॉर एग्जांपल अगर मिनिमम दो करोड़ की नेटवर्थ आपकी नहीं रहती है कोई पॉइंट पे, बराबर ना, तो आपका लाइसेंस रद्द हो सकता है। तो आपको मिनिमम नेटवर्थ तो इतनी रखनी ही पड़ेगी, बराबर ना। ओके, अभी, अभी क्या क्राइटेरिया कर दिया कि भाई टायर वन के अंदर हो ना तो दो करोड़ चलेगा, लेकिन अगर आपको टायर टू के अंदर काम करना है, बराबर ना, टायर टू मतलब आपकी, अगर आपकी डिपॉजिट साइज ज़्यादा है, बराबर ना, अ, सौ करोड़ से वन थाउजेंड करोड़ के बीच में है, तो आप, आपके पास अभी मिनिमम नेटवर्थ कितनी होनी चाहिए, फाइव करोड़ रुपीस, राइट। तो अभी ऐसी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जो आज तक टायर टू के अंदर थी लेकिन उसकी मिनिमम नेटवर्थ ये दो करोड़ के आसपास थी, तो अभी उसके मिनिमम नेटवर्थ कितनी चाहिए, पाँच करोड़, अगर उसको टायर टू में रहना है तो, राइट, राइट। तो इसके लिए, अ, सरकार ने बोला है, आरबीआई ने बोला है कि भाई आपको इसके लिए टाइम दिया जाता है, आपको मिनिमम, आपके मिनिमम नेटवर्थ बढ़ाने के लिए टाइम दिया जाता है। और कितना टाइम दिया जाता है, तो इकतीस मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स तक, फॉर एग्जांपल कि आपको पाँच करोड़, आपकी नेटवर्थ पाँच करोड़ चाहिए, बराबर ना, मिनिमम नेटवर्थ कितनी चाहिए, पाँच करोड़, तो आपको इकतीस मार्च दो हज़ार छब्बीस तक कितना अचीव कर लेना है, उसका फिफ्टी परसेंट, उसका फिफ्टी परसेंट मतलब कितना अचीव कर लेना है, टू पॉइंट फाइव करोड़, राइट। और उसके बाद थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार अट्ठाईस तक आपको पूरा पाँच करोड़ अचीव कर लेना है, राइट। तो यहाँ पे आरबीआई के द्वारा टाइम दिया गया है कि आप, आपके पास दो हज़ार अट्ठाईस तक का टाइम है, आप, आप दो करोड़ से लेके पाँच करोड़ तक जा सकते हो, बराबर ना। और बीच में दो हज़ार छब्बीस का, अ, टाइम दिया कि भाई आपको वहाँ तक फिफ्टी परसेंट मतलब ढाई करोड़ तक आपको अचीव करना है, बराबर ना। आई थिंक समझ में आया होगा।
उसके अलावा नॉर्मली पहले क्या था कि सभी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स को capital, capital to risk weighted asset, capital to risk weighted asset ratio कितना मेंटेन करना पड़ता था? 9%। कितना मेंटेन करना पड़ता था? 9%। अभी आरबीआई ने क्या बोला कि टा-, टायर 1 की जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है ना उसको ही 9% मेंटेन करना पड़ेगा, बाकी सभी को कितना परसेंट मेंटेन करना पड़ेगा? 12%। अभी इसका मतलब क्या है कि अगर फॉर एग्जांपल अगर कोई अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की रिस्क वेटेड एसेट मतलब उसकी जो बेड लोन है वो 100 रुपया है, तो उसको मार्केट में से कितना पैसा रेज करना पड़ेगा एज अ कैपिटल? 900 रुपया। अभी तक ये रिक्वायरमेंट था, लेकिन अभी आरबीआई ने क्या बोला कि जो टायर 1 की जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है ना उसके लिए ही ये नियम कंटिन्यू रखते हैं, बाकी जो टायर 2, 3 और 4 के जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं ना उनको अभी कितना ये रेशियो मेंटेन करना पड़ेगा? 12%। मतलब अगर उनकी बेड लोन 100 रुपया है तो उनको मार्केट में से कितना रेज करना है एज अ कैपिटल? 1200 रुपया, बराबर ना। तो ये, अ, एक minimum criteria, uh, capital to risk weighted asset ratio का यहाँ पे बढ़ाया गया है, बराबर ना, राइट, ओके। और यहाँ पे भी, अ, अगर जो कोई एग्जिस्टिंग अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है जो पहले 9% मेंटेन करती थी अभी उसको 12% मेंटेन करना है, तो उसको भी टाइम दिया गया है कि आपको 9% से 10% 2024 तक करना है, 11% 2025 तक करना है और 12% 2026 तक करना है, बराबर ना, ओके। तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली एक ऑपरेशनल गाइडलाइंस लॉन्च की गई है। कौन से सेक्टर के अंदर? ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर। और किसके रिगार्डिंग ये ऑपरेशनल गाइडलाइन लॉन्च की गई है? पीएलआई स्कीम के रिगार्डिंग। पीएलआई का फुल फॉर्म क्या है? प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव, बराबर ना। और ये गाइडलाइंस किसके द्वारा लॉन्च की गई है? सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई है, बराबर ना। तो इस न्यूज़ को समझने से पहले सबसे पहले हम बात करते हैं पीएलआई स्कीम क्या होती है, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव। जैसा उसका नाम है वैसा उसका काम है कि जितना ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाएगा उतना ज़्यादा इंसेंटिव आपको दिया जाएगा। और ये पीएलआई स्कीम नॉर्मली ऐसे सेक्टर्स में दी जाती है कि जो सेक्टर्स में हम इंपोर्ट ज़्यादा करवाते हैं, जो हम फॉरेन कंट्रीज़ के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट है, उस सेक्टर्स के अंदर डोमेस्टिकली प्रोडक्शन अगर हम इंक्रीज़ करेंगे तो हमको इंसेंटिव मिलेगा। ऐसा गवर्नमेंट के द्वारा ये स्कीम के अंदर लागू किया गया है। तो ये पीएलआई स्कीम अभी कहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जा रहा है? ड्रोन सेक्टर के अंदर। और इसके रिगार्डिंग गाइडलाइंस किसके द्वारा लॉन्च की गई है? सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के द्वारा। हमारे मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन कौन है? ज्योतिंद्र सिंधिया। ज्योतिंद्र सिंधिया।
राइट। तो आई थिंक आपको इस हेडलाइन के बारे में पता चला होगा कि पीएलआई स्कीम क्या होती है, पीएलआई स्कीम अभी कौन से सेक्टर के अंदर लागू किया गया है और एक इसके द्वारा ऑपरेशन गाइडलाइंस लॉन्च की गई है, राइट। ओके, अब ये production link incentive scheme drone sector के अंदर उसके लिए एक सरकार ने मतलब मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने कितना पैसा अलोकेट किया है, 120 करोड़। मतलब जब तक इंसेंटिव का अमाउंट 120 करोड़ तक का होगा तब तक ये स्कीम एक्सटेंड होगी। जैसे एक 120 करोड़, अ, अमाउंट हो जाएगा वैसे ये स्कीम बंद हो जाएगी, राइट। ओके, और ये 120 करोड़ ये जो अलोकेट किया है अमाउंट वो कितने साल के लिए, 2 साल के लिए, 2022-23 फाइनेंशियल ईयर और 2024-25 का पीरियड, बराबर ना। मतलब अल्टीमेटली 3 साल है, 2022-23 से लेके 2024-25, मतलब 3 साल तक ये, अ, 120 करोड़ तक का अमाउंट इंसेंटिव के अंदर दिया जाएगा ये ड्रोन सेक्टर के अंदर, पीएलआई स्कीम के अंदर में, बराबर ना। ओके, अगर मैं इस पीएलआई स्कीम के अंदर डिटेल में बात करूँ तो PLI will be extended only to the companies in India that manufactures the drones and drone components. जो ड्रोन और ड्रोन के कंपोनेंट जो कंपनी इंडिया के अंदर जो मैन्युफैक्चर करती है उसी के ऊपर ये पीएलआई स्कीम लागू होगा, बराबर ना। The total PLI for the each manufacture is rupees thirty crore और 25% of the total financial outlay of the rupees 120 crore. मैंने आपको जैसे बताया कि ये पीएलआई स्कीम के लिए ड्रोन सेक्टर के अंदर पीएलआई स्कीम के लिए, अ, सरकार ने कितना पैसा अलोकेट किया है, 120 करोड़। तो यहाँ पे एक मैन्युफैक्चरर को मैक्सिमम कितना मिल सकता है, 30 करोड़, या तो फिर 25% of the financial outlet. Financial outlay कितना है, 120 करोड़, तो उसका one by four, twenty five percent मतलब वन बाई फोर कितना हो गया, 30 करोड़, बराबर ना। तो यहाँ पे एक मैन्युफैक्चरर को मैक्सिमम कितना मिल सकता है, 30 करोड़ का इंसेंटिव मिल सकता है, बराबर ना। टोटल कितना मिलेगा, 120 करोड़, कितने साल के अंदर, 3 साल का टाइम ड्यूरेशन है, बराबर ना, राइट। ये scheme is open to the MSME and startups in India that manufacture the drones and have an annual sales turnover of rupees 2 crore. ये स्कीम कौन सी कंपनीज के लिए लागू है, तो जो ड्रोन सेक्टर के अंदर काम करती है, ड्रोन का मैन्युफैक्चरिंग करती है और, अ, वो एमएसएमई कंपनी या तो फिर स्टार्टअप है और उसका एनुअल सेल्स टर्नओवर कितना है, 2 करोड़ से ज़्यादा, तभी उन, उसी स्कीम के लिए, अ, उसी कंपनीज के लिए ये स्कीम लागू होगी, right. The eligibility threshold for the manufacturers of the drone components will be rupees 0.5 crore. यहाँ पे मैंने जैसे बताया कि जो एमएसएमई कंपनीज हैं और स्टार्टअप्स हैं, अगर वो ड्रोन का मैन्युफैक्चरिंग करती है तो उ-, उनका टर्नओवर कितना होना चाहिए, 2 करोड़ से ज़्यादा। लेकिन वो ड्रोन कंपोनेंट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है, बराबर ना, एमएसएमई कंपनीज और स्टार्टअप्स, तो उनका टर्न, टर्नओवर कितना होना चाहिए, 0.5 करोड़ से ज़्यादा, तभी ये स्कीम के अंदर वो एलिजिबल हो गए, राइट। अगर वो नॉन एमएसएमईज है और वो, वो ड्रोन का मैन्युफैक्चर करती है तो उसका टर्नओवर कितना, 4 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए। अगर वो नॉन एमएसएमई है और ड्रोन कंपोनेंट का मैन्युफैक्चरिंग करती है तो उसका टर्नओवर एक करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, हर एक लाइन एमसीक्यू बना सकती है, बराबर ना। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखो कि अभी रिसेंटली पीएलआई स्कीम एक्सटेंड किया गया है ड्रोन सेक्टर के अंदर, इसके लिए कितना पैसा एलोकेट किया गया है? 120 करोड़। एक कंपनी को मैक्सिमम कितना मिलेगा? 30 करोड़, राइट। ओके, कौन कौन सी कंपनीज अभी इस स्कीम के अंडर में एलिजिबल है? तो एमएसएमई कंपनीज और स्टार्टअप्स। ओके, जो ड्रोन का मैन्युफैक्चरिंग करती है उसका, अ, अ, एनुअल टर्नओवर कितना होना चाहिए? मिनिमम 2 करोड़। लेकिन और अगर एमएसएमई कंपनी है और, अ, ड्रोन कंपोनेंट का मैन्युफैक्चरिंग करती है तो उसका मिनिमम टर्नओवर होना चाहिए 0.5 करोड़। और अगर नॉन एमएसएमई कंपनी और वो ड्रोन कंपोनेंट का मैन्युफैक्चरिंग करती है तो उसका मिनिमम टर्नओवर होना चाहिए 1 करोड़, बराबर ना। तो ये चार, अ, आपको अमाउंट याद रखने होंगे, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। चलो ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि आरबीआई ने भी लॉन्च किया है digital rupee in the retail segment in the 4 cities, और कितने रुपीस, अ, इश्यू किए हैं? 1.71 करोड़ रुपीस। इस न्यूज़ के बारे में अच्छे समझते हैं। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि 2022 के बजट में निर्मला सीतारमन ने central bank digital currency launch करने का फैसला लिया था। सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, जिसको हम ई रूपी भी बोलते हैं, ई रूपी भी बोलते हैं, बराबर ना। तो ये 2022 के बजट में अनाउंसमेंट किया गया था कि भाई इस साल हम सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को इशू करेंगे या तो फिर ई रूपी को इशू करेंगे, बराबर ना। और इसके रिगार्डिंग पहला स्टेप लिया गया था, अ, अक्टूबर महीने के अंदर, और पहली बार ई रूपी को लॉन्च किया गया था, बराबर ना। लेकिन तब होलसेल सेगमेंट के अंदर लॉन्च किया गया था, होलसेल मार्केट के अंदर, बराबर ना, होलसेल मार्केट के अंदर। और वहाँ पे सक्सेसफुली लॉन्च होने के बाद अभी रिटेल मार्केट के अंदर इसको लॉन्च किया गया है, बराबर। रिटेल मार्केट मतलब हमारे जैसे, अ, कस्टमर्स तक ये अभी ई रूपी पहुंचेगा, बराबर ना। तो रिटेल मार्केट के अंदर अभी ट्रायल फेजेस के ऊपर लॉन्च किया गया है और मात्र 4 सिटीज़ के अंदर ये इसको अभी लॉन्च किया गया है, बराबर ना। तो सबसे पहले तो इस न्यूज़ को समझने से पहले ये सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी क्या है या तो फिर ई रूपी क्या है उसके बारे में समझते हैं। ओके फ्रेंड्स, चलो देखो, सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी जैसा उसका नाम है कि वो एक तो डिजिटल फॉर्म में होगा और सेंट्रल बैंक के द्वारा वो रेगुलेटेड होगा, इसके लिए उसको बोला गया है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, बराबर ना। और इसको ई रूपी क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये जो अभी हमारा लीगल टेंडर है, अभी सबसे पहले तो लीगल टेंडर क्या होता है, लीगल टेंडर क्या होता है कि जो फियाट मनी होता है, जो फियाट मनी होता है और जो सभी जगह पे एक्सेप्टेबल होता है, जो सभी जगह पे एक्सेप्टेबल होता है, इसको हम legal tender, legal, legal tender बोलते हैं।
तो फियाट मनी किसको बोलते हैं कि जो भी करेंसी नोट या तो फिर कॉइन के फॉर्म में हो, इसको हम फियाट मनी बोलते हैं। लेकिन वो नोट अथवा कॉइन वो सभी जगह पे एक्सेप्टेबल होना चाहिए। अभी देखो आपने एक नाम सुना होगा कमेमोरेटिव कॉइन। कमेमोरेटिव कॉइन मतलब जो कॉइन किसी की याद में बनाए जाता है। कमेमोरेटिव कॉइन का मतलब क्या होता है, जो कॉइन किसी की याद में, फॉर एग्जांपल महात्मा गांधी जी के बर्थ एनिवर्सरी के ऊपर उनके नाम का एक कमेमोरेटिव कॉइन बनाया गया, बराबर ना। तो वो, वो टाइप के कॉइन के अंदर उसके ऊपर लिखा होता है फाइव रुपीज़, लेकिन वो मार्केट में बिकते हैं फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर। क्यों? क्योंकि वो गोल्ड के होते हैं, गोल्ड के होते हैं, सिल्वर के होते हैं, बराबर ना। तो ये, ये कमेमोरेटिव कॉइन का यूज़ करके आप मार्केट में कोई चीज़ परचेस नहीं कर सकते, क्योंकि वो फियाट मनी है, वो कॉइन के फॉर्म में है, लेकिन वो सभी जगह पे एक्सेप्टेबल नहीं है, तो वो लीगल टेंडर नहीं कहलाया जाएगा। समझ में आया? तो अभी लीगल टेंडर इंडिया के अंदर कौन सा है? रूपी, रूपी, राइट। अगर आपके पास कोई भी टू थाउजेंड से टू थाउजेंड की नोट से लेके एक रुपये का जो सिक्का है, बराबर ना, फिफ्टी पैसा का भी सिक्का भी चलता है, बराबर ना। तो ये आप कोई भी नोट या कॉइन आप मार्केट में लेके जाओगे तो आपको उसके बदले में चीज़ें मिलेगी, बराबर ना, क्योंकि वो फियाट मनी भी है और सभी जगह पे एक्सेप्टेबल है, मतलब वो लीगल टेंडर है। तो अभी आरबीआई ने क्या बोला, अभी से इंडिया के अंदर रूपी तो लीगल टेंडर होगा ही, और उसके अलावा ई रूपी भी लीगल टेंडर होगा। तो ई रूपी का मतलब क्या है, तो ये सेम रूपी वो कौन से फॉर्म में होगा, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होगा। अभी इसको समझते हैं। ओके, अभी फॉर एग्जांपल आपके पास वन थाउजेंड रुपीज़ की, वन थाउजेंड रुपये पड़े हैं आपके वॉलेट के अंदर फिजिकल फॉर्म में। आप इसको लेके बैंक में गए, इसको लेके कहाँ पे गए, बैंक में गए, और ये बैंक, ये वन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर है ना, आपके पास सौ रुपये की पाँच नोट है, दो सौ रुपये की दो नोट है, पचास रुपये की एक नोट है, और प-, बाकी के दस रुपये की पाँच नोट है, राइट। वन थाउजेंड रुपीज़ हो गए, पाँच सौ, नौ सौ और हज़ार, बराबर ना, नौ सौ, हाँ हज़ार हो गए, राइट। तो आपके पास आपके वॉलेट के अंदर वन थाउजेंड रुपीज़ है और इसके अंदर इतने रुपीज़ की इतने नोट्स है, और ये लेके आप कहाँ पे गए, बैंक के अंदर। बैंक को बोलोगे भाई मुझे मेरे पास इतने फिजिकल पैसे पड़े हैं, फिजिकल मनी पड़े हैं रुपी करेंसी के अंदर, मुझे इसको ई रूपी में कन्वर्ट करना है, मुझे इसको ई रूपी में कन्वर्ट करना है। तो बैंक वाला क्या करेगा, सबसे पहले तो आपको पहली बार आप ई रूपी में कन्वर्ट करे हो ना, तो आपका एक वॉलेट बनाएगा। क्या बनाएगा, वॉलेट बनाएगा। वॉलेट में आपको ई रूपी देगा। और ई रूपी कौन से प्रपोर्शन में, आपने सौ रुपये की पाँच नोट उसको दी थी ना, वो भी आपको सौ रुपये की पाँच नोट वॉलेट में देगा, दो सौ रुपये की दो नोट वॉलेट में देगा, पचास रुपये की एक नोट वॉलेट में देगा और दस रुपये की पाँच नोट वॉलेट में देगा। लेकिन ये वॉलेट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में काम करेगा। तो ये जो, ये जो रूपी, वो फॉर एग्जांपल, अ, जो, जो रूपी आप फिजिकल फॉर्म में कैसा सौ रुपये का नोट पर्पल कलर का होता है, गांधी जी की फ़ोटो होती है, यहाँ पे सौ रुपया लिखा होता है और नेशनल प्रेम्बल लिखा होता है, वही सेम चीज़ ये सही सेम नोट इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होगा और वो फिर आपको आपके वॉलेट में देगा। फिर जैसे पचास रुपये की नोट कैसे, अ, ब्लू कलर की होती है, बराबर ना, और, अ, उसमें गांधी जी के फ़ोटो है वगैरह, तो वही सेम चीज़ इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होगी और वो, अ, वो आपको ई रूपी के फॉर्म में आपके वॉलेट में देगा। तो अभी आपके वॉलेट में सौ रुपये की पाँच नोट, दो सौ रुपये की दो नोट, पचास रुपये की एक नोट और दस रुपये की पाँच नोट कौन से फॉर्म में आ जाएगी? इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आ जाएगी, बराबर ना, तो ई रूपी के फॉर्म में। अभी फॉर एग्जांपल आप ये वॉलेट लेके, आप ये जो डिजिटल वॉलेट है उसको लेके आप, आ, उसके अंदर जो पैसा पड़ा है उसको लेके आप किसी जगह पे परचेस करने के लिए गए। फॉर एग्जांपल आपने सौ रुपये का कोई परचेसमेंट किया, बराबर ना, और ये जो दुकानदार है उसके पास भी ई वॉलेट पड़ा है, वॉलेट पड़ा है, राइट, ई रूपी का, तो सौ रुपये आपको उसको देना है ना, तो आप उसको कैसे दोगे? तो कि भाई आपके वॉलेट में से ये जो पाँच नोट पड़ी है सौ रुपये की, उसमें से एक उठा के उसको दे दोगे, तो आपके वॉलेट में अभी कितना हो जाएगा, चार नोट हो जाएगा। फॉर एग्जांपल आपने कोई वन फिफ्टी रुपीज़ का, अ, चीज़ परचेस किया, तो आपके वॉलेट में अभी चार नोट पड़ी है और एक सौ रुपये की नोट दोगे, अभी तीन नोट हो जाएगी, और आप पचास की नोट दोगे तो अभी पचास की एक भी नोट नहीं रहेगी। तो जैसे फिजिकल फॉर्म में जो, जो हम एक्सचेंज करते हैं वही सेम तरीके से इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होगा, लेकिन जस्ट वो नोट को प्रिंट नहीं करना है। तो यहाँ पे प्रिंटिंग का खर्चा कम करने के लिए आरबीआई के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया है, बराबर ना। उसके अलावा इसको हम अच्छी से अच्छी तरीके से ट्रैक भी कर सकते हैं, अ, ऑनलाइन चीज़ों को, बराबर ना। तो ये दो मोटिव से आरबीआई के द्वारा ये ई रूपी बनाया गया है और ई रूपी का अभी रिटेल सेगमेंट लॉन्च किया गया है और, अ, रिटेल सेगमेंट अभी चार सिटी के अंदर ही ट्रायल फेजेस के अंदर लॉन्च किया गया है और टोटल 1.71 करोड़ की ई रुपीज़ इशू की गई है आरबीआई के द्वारा, बराबर ना। तो इस, अ, रिसेंट न्यूज़ के बारे में भी हम पढ़ते हैं। I think आपको इस ई रूपी का कॉन्सेप्ट पता चला होगा, बराबर ना। Okay, RBI launch its pilot on retail digital currency और retail digital rupee called the digital rupee retail segment. RBI ने अभी डिजिटल रूपी का रिटेल सेगमेंट का वर्जन अनाउंस किया है ट्रायल बेसिस के ऊपर, राइट, एंड विच इज हाँ। In this regard, RBI issued rupees 1.71 crore to the four participating banks based on their indents. यहाँ पे बैंक के द्वारा इंडेंट, अ, दिए गए थे और उनके रिगार्डिंग उनको 1.71 करोड़ रुपीस आरबीआई के द्वारा इशू किया गया है, अ, फोर पार्टिसिपेटिंग बैंक्स के अंदर, बराबर ना। तो इसके बारे में डिटेल में देखते हैं।
In the retail pilot of the digital rupee, 8 banks have been identified for the phase wise participation in the 4 cities of the Mumbai, New Delhi, Bengaluru and Bhubaneswar. Total 4 cities के अंदर ई रूपी को फेस वाइज मैनर में लॉन्च करने के लिए 8 पार्टिसिपेटिंग बैंक्स को सिलेक्ट किया गया है, right. It will cover select locations in close use groups which will be include both the customers and merchants, बराबर ना। तो कुछ ही लोगों को यहाँ पे सिलेक्ट करके सिलेक्टेड लोगों में ये रूपी बांटा जाएगा, राइट, ई रूपी और सिलेक्टेड कस्टमर्स और मर्चेंट्स के अंदर। In the first phase the 4 banks including the State Bank of India, ICICI Bank, Yes Bank and IDFC First Bank will take the part. ये फर्स्ट फेज के अंदर 4 बैंक पार्टिसिपेट कर रही है, SBI, ICICI, Yes Bank और IDFC First Bank. 4 more banks, that is Bank of Baroda, Union Bank of India, HDFC Bank and Kotak Mahindra Bank will join this pilot subsequently, right? Okay. The pilot will later extend to the Ahmedabad, Gangtok, Guwahati, Hyderabad, Indore, Kochi and Lucknow, right? अभी ये चार सिटीज़ के, अ, चार सिटीज़ में ही मर्यादित है, बराबर, लेकिन उसके बाद उसको एक्सटेंड किया जाएगा। यहाँ पे मैंने ई रूपी क्या है उसके बारे में लिखा है कि रिटेल, ओके, कि retail digital rupee can provide access to the safe money for the payment and settlement as it is a direct liability of the RBI. It can be converted to the other form of the money like the deposits with the bank. The retail digital rupee will not be earn any interest. Yes, ये सबसे बड़ा पॉइंट है कि रिटेल डिजिटल रूपी, ये जो ई रूपी है ना, अगर आपके अकाउंट में पड़ा है तो वो कोई इंटरेस्ट आपको जनरेट करके नहीं देगा, बराबर ना। तो अगर देखो यहाँ पे एक्चुअली, अ, ये जो ई रूपी जितना ज़्यादा आप अपने वॉलेट में रखोगे ना, वो अभी मुझे बताओ क्या बैंक में से आपने जो पैसा निकाला है फिजिकल फॉर्म में, क्या बैंक उसके ऊपर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट प्रोवाइड करती है? नहीं करती है। ये तो ये भी जो आपने वॉलेट जनरेट किया बैंक के पास जाके, तो वो, वो वॉलेट ही है आपका, लेकिन वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, तो उसके, उसके ऊपर आपको, अ, इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, बराबर ना। तो ये ध्यान में रखने वाली बात है। ओके, आरबीआई ये ई रूपी को, अ, इशू करेगा in the same denominations that paper currency and coins are currently issued. जो, अ, पेपर करेंसी अभी मार्केट में सर्कुलेटेड है, जो नोट्स वगैरह, अ, सर्कुलेटेड है, जो कॉइन्स मार्केट में जो डिनोमिनेशन में सर्कुलेटेड है, वही सेम डिनोमिनेशन के अंदर, अ, ई रूपी भी, अ, आरबीआई इशू करने वाला है, बराबर ना, राइट। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली ICAO एविएशन सेफ्टी रैंकिंग अभी लॉन्च किया गया है और इंडिया का जो ग्लोबल रैंकिंग है वो जो पहले 102 था वो अभी इंक्रीज होकर कितना हो गया है 48, राइट। तो उसके बारे में बात करते हैं। According to the latest aviation safety ranking released by the International Civil Aviation Organization, India's ranking has risen to the 48th Up from the one zero second in the 2018। 2018 के अंदर इंडिया का रैंक कौन सा था? 102 था। अभी वो कितना इंक्रीज हुआ है? 48 पे हम पहुंच गए हैं, बराबर ना। और ये रैंकिंग किसके द्वारा प्रोवाइड किया गया है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। और रैंकिंग कौन से किसके बारे में है? एविएशन सेफ्टी रैंकिंग है, बराबर ना। तो उसके बारे में बात करते हैं। The ranking which also ranks India ahead of the China. China का रैंक कौन सा था? 49 is the best ever obtained by the India, right. तो ये इंडिया का बेस्ट रैंक है, right. With this, India has moved into the top 50 country in the term of the comprehensive safety audits, and the significant breakthrough will aid the domestic airlines in their international expansion. बराबर ना। तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो, अ, सेफ्टी के रिगार्डिंग जो नॉमेनक्लेचर्स उसने दिए थे वो इंडिया ने अच्छे तरीके से फॉलो किए। उसके अलावा सेफ्टी ऑडिट्स भी कंडक्ट करवाए। तो इसके लिए एविएशन सेफ्टी रैंकिंग के अंदर इंडिया का रैंक 48 आया है, जो लास्ट ईयर 2018 के अंदर 102 था, बराबर ना। इतना ज़्यादा सडन हमने इंप्रूव किया है उसके अंदर और चाइना को भी पीछे छोड़ा है, राइट। ओके, अगर मैं टॉप 3 कंट्रीज़ की बात करूँ तो फर्स्ट नंबर पे कौन है? सिंगापुर, जिसका स्कोर कितना हुआ? 99.69%। सेकंड नंबर पे यूएई और थर्ड नंबर पे रिपब्लिक ऑफ कोरिया। ओके, अगर मैं इस न्यूज़ की बैकग्राउंड के बारे में बात करूँ तो रिसेंटली नवंबर 2022 के अंदर इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा director general of civil aviation के अंदर ऑडिट किया गया था और इसी ऑडिट के अंदर मालूम पड़ा कि भाई इंडिया ने सेफ्टी के अंदर, अ, इतने इतने स्टेप्स लिए हैं, राइट। ये अगर मैं रैंकिंग की बात करूँ तो इस रैंकिंग के अंदर इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 187 कंट्रीज़ का एवोल्यूशन किया गया है। ओके, अगर मैं बाकी की कंट्रीज़ के परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो टॉप 10 के अंदर फ्रांस फोर्थ नंबर पे, आइसलैंड फिफ्थ नंबर पे, ऑस्ट्रेलिया सिक्स नंबर पे, सेवन नंबर पे कनाडा, ब्राज़ील एट नंबर पे, आयरलैंड नाइन्थ नंबर पे और चिली टेंथ नंबर पे। यूएस का रैंक कौन, कौन सा है? ट्वेंटी सेकंड एंड कतार का रैंक कौन सा है? ट्वेंटी फिफ्थ, बराबर ना, राइट। और according to the director general of the civil aviation, the audit was carried out in India in the area of the legislation, organisation, personal licensing operations, airworthiness and aerodromes, बराबर ना। तो ये फील्ड के अंदर ऑडिट किया गया था director general of civil aviation India के अंदर, किसके द्वारा? इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, बराबर ना। और इस ऑडिट के अंदर जो, अ, रिपोर्ट आया उसके रिगार्डिंग ये रैंकिंग लॉन्च किया गया है, बराबर ना। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अ, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अभी सेफ्टी, अ, एविएशन सेफ्टी के रिगार्डिंग एक रैंक लॉन्च किया गया, उसमें इंडिया का रैंक कौन सा आया है? 48, जो लास्ट 2018 के एडिशन के अंदर कौन सा था? 102, राइट। इंडिया ने चाइना को भी पीछे छोड़ा है, डेनमार्क को भी पीछे छोड़ा है, बराबर ना। और बाकी के टॉप टेन कंट्रीज में कौन-कौन है, यूएस का रैंक कौन सा है, कतर का रैंक कौन सा है, और ऑडिट किसका किया है, director general of civil aviation का, बराबर ना। तो उन्होंने कैसे सेफ्टी के ऊपर काम किया है उसके रिगार्डिंग ये रैंकिंग लॉन्च की गई है, बराबर ना, राइट। अगर मैं इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करूँ तो एक यूएन स्पेसिफाइड एजेंसी है establish to manage the administration and governance of the convention on the international civil aviation, Chicago convention, बराबर ना। शिकागो कन्वेंशन के अंदर, अ, डिसीजन लेके ये संस्था को बनाया गया था। और उसके सेकंड जनरल कौन है, जुआन कार्लोस, और एस्टेब्लिशमेंट कब होता है 1944 के अंदर, मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर उसका हेडक्वार्टर है, बराबर ना, ओके। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली आईआईटी मद्रास के द्वारा डेवलप किया गया है सिंधुजा वन और ocean wave energy converter to generate the electricity from the sea waves. इस न्यूज़ के बारे में डिस्कस करते हैं, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। The researchers at the IIT Madras, Indian Institute of Technology Madras, have developed a device called the Sindhuja I और ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर। उसको सिंधुजा आई भी बोलते हैं और उसका दूसरा नाम क्या है, ocean wave energy converter, that can be generate the electricity from the sea waves, right. Sindhuja का मतलब ही वो होता है क्रिएटेड फ्रॉम द ओशन। संस्कृत के अंदर सिंधुजा का मतलब क्या होता है, सिंधुजा संस्कृत वर्ड है, बराबर ना। उसका मतलब होता है क्रिएटेड फ्रॉम द ओशन, मतलब सी वेव्स के अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करना। इसका एक डिवाइस कन्वर्ट, अ, बनाया है, उसका नाम क्या रखा है, सिंधुजा आई। किसके द्वारा बनाया गया है, आईआईटी मद्रास के द्वारा, बराबर ना। The device trials were completed during the second week of the November 2022। इस डिवाइस के बारे में देखते हैं। अगर मैं इस प्रोजेक्ट के की हाईलाइट्स के बारे में बात करूँ कि according to the IIT Madras statement, the device was deployed approximately 6 kilometre off the coast of the Tuticorin, Tamil Nadu. Tamil Nadu का जो कोस्ट है तूतीकोरिन का, वहाँ से 6 किलोमीटर दूर ये डिवाइस को डिप्लॉय किया गया है, राइट। और तो ocean wave energy converter targets generate the 1 megawatt of the power from the ocean waves in the next 3 years. वो ला-, नेक्स्ट 3 साल के अंदर कितना पावर जनरेट करेगा ये, अ, ओशन वेव्स के अंदर से, 1 मेगावाट का, बराबर ना। The success of this initiative will be contribute to the achievement of the various goals, including the UN Ocean Decade and the Sustainable Development Goals. अ, उसके अलावा इंडिया ने एक टारगेट भी बनाया कि 2030 तक India it could assist the India in meeting its climate change related goals of generating the 500 gigawatt of the electricity from the renewable energy by 2030. अगर ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुल हो गया तो इंडिया के बहुत सारे गोल्स को अचीव करने में ये कंट्रीब्यूट करेगा। कौन कौन से गोल? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, आपको पता होगा 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो हर एक यूएन की मेंबर कंट्रीज को अचीव करने हैं, राइट। उसके अलावा इंडिया ने एक टारगेट रखा है कि भाई 2030 तक इंडिया 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी से प्रोड्यूस करेगा इलेक्ट्रिसिटी, तो इसमें भी ये कंट्रीब्यूट कर सकता है, बराबर ना। ओके, बराबर ना? ओके, अगर मैं ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर, ये जो ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर बनाया गया है, अ, उसका जो टेस्ट लिया गया है उसके बारे में बात करें तो ये टेस्टिंग के लिए आईआईटी मद्रास ने दो संस्था के साथ पार्टनरशिप की, Virya Paramita energy private limited and Motilal Nehru national institute of technology Allahabad Uttar Pradesh. ये दो संस्था के साथ पार्टनरशिप की गई, राइट। उसके अलावा अगर मैं इसकी मैकेनिज्म के बारे में बात करूँ तो system called point observer wave energy converter has a floating body, a rod and an electric module. The buoy moves up and down when the waves make contact. When the buoy moves up and down, we get a relative motion. और इस रिलेटिव मोशन का यूज़ करके हम इलेक्ट्रिक जनरेटर को रोटेशन देते हैं और पावर को प्रोड्यूस करते हैं। देखो फ्रेंड्स, एक पार्ट है जिसको बोलते हैं point observer wave energy converter, right. ये point observer wave energy converter क्या करेगा कि जैसे ही वेव्स अप्स एंड डाउन्स होते हैं, वैसे ही वेव्स अप्स एंड डाउन्स होते हैं तो ये, ये जो पॉइंट ऑब्जर्वर है ना वो भी अप एंड डाउन होगा। जैसे ये अप एंड डाउन होगा तो उसके साथ जो, अ, ये, ये जो इलेक्ट्रिक जनरेटर का जो व्हील होगा वो भी रोटेट होगा, उसको भी रिलेटिव मोशन मिलेगा और ये रोटेट होगा तो पावर जनरेट होगा। ऐसा एक मैकेनिज्म सेट किया गया है, बराबर ना, राइट। अगर मैं इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करूँ तो Sindhuja one was funded by the Australian government, department of foreign affairs and trade through the innovative research project of the IIT Madras. IIT Madras का एक प्रोजेक्ट है इनोवेटिव रिसर्च प्रोजेक्ट, उसके अंदर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने पा-, अ, फंडिंग प्रोवाइड किया था, राइट। और the electrical storage system was design by the GKC institute of the engineering and technology and MCKV institute of the engineering West Bengal, बराबर ना। तो ये, अ, इलेक्ट्रिकल स्टोरेज सिस्टम यहाँ पे किसके द्वारा डिजाइन किया गया है, GKC institute of the engineering और MCKV institute of the engineering West Bengal के द्वारा। Water front engineering and infrastructure private limited assisted in the, uh, deploying the system in the ocean. तो ये जो कंपनी है उसने ये टेक्नोलॉजी को, uh, किस तरीके से ओशन में आप डिप्लॉय कर सकते हो उसके अंदर असिस्टेंस प्रोवाइड किया है, बराबर ना। तो प्रोजेक्ट सिंधुजा वन किसके द्वारा प्रो-, प्रिपेयर किया गया, आईआईटी मद्रास के द्वारा। उसके लिए उसने बहुत सारी संस्था के साथ पार्टनरशिप किया है अलग-अलग, अ, ऑब्जेक्टिव्स के लिए, बराबर ना। और फंडिंग कौन सी गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया है, ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया है। और कौन से प्रोजेक्ट के अंदर, तो आईआईटी मद्रास के द्वारा एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, इनोवेटिव रिसर्च प्रोजेक्ट, उस, अ, प्रोजेक्ट के अंदर ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है, बराबर ना, राइट, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently employee provident fund organisation के द्वारा एक डेटा लॉन्च किया गया है। उस डेटा के अकॉर्डिंग फॉर्मल जॉब क्रिएशन के अंदर 35% का जंप मिला है in the first half of financial 2023, बराबर ना। तो इसके बारे में बात करते हैं कि according to the analysis of the data release by the employees provident fund organisation, 87.1 lakh new formal jobs were generated in the India during the first half of the current financial year 2023, बराबर ना।
और 35% rise from the first half of the financial year 2022, बराबर ना। तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 35% इंक्रीमेंट देखने को मिला है, बराबर ना। 87.1 लाख न्यू फॉर्मल जॉब्स क्रिएट हुए हैं, बराबर ना, इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर, बराबर ना। There were 24.6 lakh and 64.72 lakh formal jobs generated in the India in the first half of the financial year 2021 and financial year 2022 respectively, बराबर। अगर मैं फाइनेंशियल ईयर 2021 और 2022 की बात करूँ तो उस टाइम पे फर्स्ट हाफ में कितने जॉब जनरेट हुई थी फॉर्मल जॉब, 24.6 लाख और 64.72 लाख, और इस बार कितनी जनरेट हुई है 87.1 लाख, बराबर ना। अगर मैं इस रिपोर्ट के सिग्निफिकेंस के बारे में बात करूँ तो quarter two of the financial 2023 formal job creation increase slightly to the 47.4 lakh up from the 39.3 lakh in the quarter one of the financial 2023। अगर टोटल कितना हुआ है 87.1 लाख हुआ है, बराबर ना। तो अगर मैं क्वार्टर वन और क्वार्टर टू की बात करूँ तो क्वार्टर वन में 39.3 लाख हुआ है और क्वार्टर टू के अंदर कितना हुआ है 47.4 लाख जनरेशन हुआ है, राइट। सितंबर 2022 के अंदर 16.82 लाख जॉब एडेड हुई है, बराबर ना, जो सबसे हाईएस्ट है 2023 के अंदर, सितंबर के अंदर सबसे ज़्यादा जॉब ऐड हुई है, बराबर ना, right. Around 25,330 new companies began the adhering with the Employees Provident Fund Organization, बराबर ना, अ, जो एश्योर करता है social security coverage for their employees, बराबर ना। तो ये, ये जो, अ, फर्स्ट हाफ है, बराबर ना, अ, फाइनेंशियल 2023 के अंदर, उसमें 25,330 कंपनीज नई ज्वाइन हुई है ईपीएफओ के साथ, बराबर ना, जो सोशल सिक्योरिटी, अ, कवरेज बढ़ाती है, बराबर, इंडिया के एम्प्लॉयज़ का। अगर इस डेटा के की पॉइंट्स के बारे में बात करें जो ईपीएफओ के द्वारा लॉन्च किया गया है, कि sector providing the expert services show a significant increase in the job creation, कि जो एक्सपर्ट सर्विस प्रोवाइड करता है ना वो सेक्टर के अंदर जॉब ज़्यादा क्रिएट हुई है, फॉर्मल सेक्टर की अगर बात करें तो, बराबर ना, right. Additionally data demonstrate that कि states with the higher contribution from the service sector like the Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu created the most formal jobs, बराबर ना। कि जहाँ पे सर्विस सेक्टर का परफॉर्मेंस कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है वहाँ पे जॉब ज़्यादा क्रिएट हुई है। Well, Maharashtra saw an increase in the formal employment of 18.29 lakh during the first half. Karnataka and Tamil Nadu saw increases for 9.87 lakh and 9.18 lakh respectively. Himachal Pradesh के अंदर 0.67 लाख नई जॉब्स क्रिएट हुई है, झारखंड के अंदर 0.8 लाख और छत्तीसगढ़ के अंदर 0.84 lakh, lag behind the among the bigger states, बराबर ना। बिगर स्टेट्स के अंदर सबसे कम जॉब्स कहाँ पे क्रिएट हुई है? हिमाचल प्रदेश, झारखंड और छत्तीसगढ़ के अंदर। 22.8 lakh people in the 22 to 25 age group were employed in the formal jobs during the first half of financial 2023, making up the generation Z as the largest share of the workforce, बराबर ना। तो जो न्यू जनरेशन है, जनरेशन Z मतलब न्यू जनरेशन, वो उसको सबसे ज़्यादा, अ, एम्प्लॉयमेंट मिली है फर्स्ट हाफ के अंदर। 22.8 लाख पीपल, अ, ये एज ग्रुप के अंदर फॉर्मल, अ, सेक्टर के अंदर जुड़े हैं, बराबर ना।
ओके, अगर मैं ईपीएफओ की बात करूँ तो ईपीएफओ जिसका नाम क्या है, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, वो कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में काम करता है? Ministry of labour and employment में काम करता है। उसके सीईओ कौन है? नीलम शामी राव। हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली के अंदर। और उसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1952 के अंदर, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे समझ में आया होगा। देखो ईपीएफओ ने एक डेटा लॉन्च किया है, उसके अकॉर्डिंग एम्प्लॉयमेंट के अंदर खास करके फॉर्मल जॉब क्रिएशन के अंदर 35% का जंप हुआ है लास्ट ईयर के सेम पीरियड के अगर हम कंपेयर करें तो फर्स्ट हाफ फाइनेंशियल 2023 के अंदर 35% का जंप हुआ है, राइट। जो फाइनेंशियल 2021 और फाइनेंशियल 2022 के अंदर जो, अ, 24.6 लाख, अ, जॉब क्रिएशन हुआ था, 64.72 लाख जॉब क्रिएशन हुआ था रिस्पेक्टिवली, वो अभी इस साल कितना हुआ है? 87.1 लाख फर्स्ट हाफ की अगर बात करें तो, बराबर ना, राइट। और उसके अलावा अगर क्वार्टर वन और क्वार्टर टू का डेटा भी हम देखें तो 39.3 लाख क्वार्टर वन के अंदर, क्वार्टर टू के अंदर 47.4 लाख, बराबर ना। और अगर हम, अ, उसको, अ, फर्दर एनालिसिस करें तो जो सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन जो स्टेट के अंदर ज़्यादा है वहाँ पे जॉब क्रिएशन ज़्यादा हुई है, लाइक महाराष्ट्र, अ, कर्नाटका और तमिलनाडु। हिमाचल प्रदेश, झारखंड और छत्तीसगढ़ के ने सबसे, अ, कम जॉब क्रिएशन हुई है इस टाइम पीरियड के दौरान, बराबर ना। और 22 से 25 एज ग्रुप वाले 22.8 लाख पीपल यहाँ पे ज्वाइन हुए हैं, मतलब उनका ज-, जो कंट्रीब्यूशन है सबसे ज़्यादा है, बराबर ना। ओके, तो आई थिंक फ्रेंड्स आज की सभी न्यूज़ के अंदर आपको अच्छे समझ में आया होगा friends. Thank you friends, bye.